हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे class 10 hindi kritika बुक से Chapter 3, जिसका शीर्षक है sana-sana hath jodi, जिसके लेखिका हैं मधु कंकारिया जी। बच्चों, यह पाठ मधु कंकारिया जी द्वारा लिखा गया एक यात्रा वृत्तांत है, जिसमें लेखिका ने सिक्किम की राजधानी गैंगटोक और उसके आगे हिमालय की यात्रा का वर्णन किया है, जो शहरों की भागम भाग भरी जिंदगी से दूर है। लेखिका गैंगटोक को मेहनती बादशाहों का शहर बताती हैं, क्योंकि वहाँ के सभी लोग बड़े ही मेहनती हैं। वहाँ तारों से भरे आसमान में लेखिका का सम्मोहन महसूस होता है, जिसमें वो खो जाती हैं। वो नेपाली युवती द्वारा बताई गई प्रार्थना मेरा सारा जीवन अच्छाइयों को समर्पित को गाती हैं। अगले दिन मौसम साफ न होने के कारण लेखिका कंचनजंगा की चोटी तो नहीं देख सकी, परंतु ढेरों खिले फूल देखकर खुश हो जाती हैं। वो उसी दिन गंगटोक से 149 किलोमीटर दूर युमथांगा देखने अपनी सहयात्री मनी और गाइड जितेंद्र नार्गे के साथ रवाना होती हैं। गंगटोक से युमथांगा को निकलते ही लेखिका को एक कतार में लगी सफेद सफेद बौद्ध पताकाएं दिखाई देती हैं, जो ध्वज की तरफ फहरा रही थी। ये शांति और अहिंसा का प्रतीक थी और उन पताकाओं पर मंत्र लिखे हुए थे। लेखिका को गाइड ने उन्हें बताया कि जब किसी बौद्ध मतावलंबी की मृत्यु होती है तो उसकी आत्मा की शांति के लिए शहर से दूर किसी भी पवित्र स्थान पर 108 श्वेत पताकाओं फहरा दी जाती हैं। इन्हें उतारा नहीं जाता है, वे खुद नष्ट हो जाती हैं। कई बार नए शुभ कार्य की शुरुआत में भी रंगीन पताकाओं फहरा दी जाती हैं। जितेन ने बताया कि कभी स्टॉक नामक स्थान पर गाइड फिल्म की शूटिंग हुई थी। आगे चलकर मधु जी को एक कुटिया के भीतर घूमता हुआ चक्र दिखाई दिया, जिसे धर्म चक्र या प्रेयर व्हील कहा जाता है। नार्गे ने बताया कि इसे घुमाने से सारे पाप धुल जाते हैं। जैसे जैसे वे लोग ऊंचाई की ओर बढ़ने लगे, वैसे वैसे बाजार लोग बाजार लोग और बस्ती आंखों से ओझल होने लगी। घाटियों में देखने पर सब कुछ धुंधला दिखाई दे रहा था। उन्हें हिमालय पल पल परिवर्तित होते महसूस होता है, वो विशाल लगने लगता है। सेवन सिस्टर वाटरफॉल पर जीप रुकती है। सभी लोग वहां की सुंदरता को कैमरे में कैद करने लग जाते हैं। झरने का पानी में लेखिका को ऐसा लग रहा था जैसे वो उनके अंदर की सारी बुराइयां और दुष्टता को बहा कर ले जा रहा हो, यानी बहा कर ले जा रहा हो। रास्ते में प्रकृति दृश्य पल पल अपना रंग ऐसे बदल रहे थे जैसे कोई जादू की छड़ी घुमाकर सब कुछ बदल रहा था। थोड़ी देर के लिए जीप थिंक ग्रीन लिखे शब्दों के पास रुकी। वहाँ सभी कुछ एक साथ सामने था, मतलब सभी कुछ एक साथ सामने था। लगातार बहते झरने थे, नीचे पूरे वेग से बह रही तिस्ता नदी थी, सामने धुंध थी, ऊपर आसमान में बादल थे और धीरे धीरे हवा चल रही थी जो आसपास के वातावरण में खिले फूलों की हंसी चारों ओर बिखेर रही थी। कुछ औरतों की पीठ पर बंधी टोकरियां में बच्चे थे। इतने सुंदर वातावरण में भूख, गरीबी और मौत के निर्मम दृश्य ने लेखिका को सहमा दिया। एक कर्मचारी ने बताया कि यहाँ पहाड़ी ने पहाड़ी रास्ते को चौड़ा बना रही है। कई बार काम करते समय किसी न किसी व्यक्ति की मौत हो जाती है, क्योंकि जब पहाड़ों को डायनामाइट से उड़ाया जाता है तो उनके टुकड़े इधर उधर गिरते हैं। यदि उस समय सावधानी ना बरती जाए तो जानलेवा हादसा घट जाता है। लेखिका को लगता है कि सभी जगह आम जीवन की कहानी एक सी है। आगे चलने पर रास्ते में बहुत सारे पहाड़ी स्कूली बच्चे मिलते हैं। जितेन बताता है कि ये बच्चे तीन साढ़े तीन किलोमीटर की पहाड़ी चढ़ाई चढ़कर स्कूल जाते हैं। ये बच्चे स्कूल से लौटकर अपनी माँ एक साथ काम करते हैं। यहाँ का जीवन बहुत कठोर है। जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जा रही थी वैसे वैसे खतरे भी बढ़ते जा रहे थे। रास्ता तंग होता जा रहा था। सरकार की गाड़ी धीरे चलाएं की चेतावनियों की बोर्ड लगे थे। शाम के समय जीप चाय बागानों में से गुजर रही थी। बागानों में कुछ युवतियां सिक्किमी परिधान पहने चाय की पत्तियां तोड़ रही थी। चारों ओर इंद्रधनुषी रंग छटा बिखेर रहे थे। युमथांगा पहुंचने से पहले वे लोग लायुंग रुके। लायुंग में लकड़ी से बने छोटे छोटे घर थे। लेखिका सफर की थकान उतारने के लिए तिस्ता नदी के किनारे फैले पत्थरों पर बैठ गई। रात होने पर जितेन के साथ अन्य साथियों ने नाच गाना शुरू कर दिया। लेखिका के सहयात्री मनी ने बहुत सुंदर नृत्य किया। लायुंग में अधिकतर लोगों की जीविका का साधन पहाड़ी आलू, धान की खेती और शराब था। लेखिका को वहां बर्फ देखने की इच्छा थी, परंतु वहां बर्फ कहीं भी नहीं थी। एक स्थानीय युवक के अनुसार प्रदूषण के कारण यहाँ स्नोफॉल कम हो गया था। कटाव में बर्फ देखने को मिल सकती है। कटाव को भारत का स्विट्जरलैंड कहा जाता है। मनी, जिसने स्विट्जरलैंड घूमा था, ने कहा कि यह तो स्विट्जरलैंड से भी सुंदर है। कटाव को अभी तक टूरिस्ट स्पॉट नहीं बनाया गया था, इसलिए यह अब तक अपने प्रकृति स्वरूप में था। लायुंग से कटाव का सफर दो घंटे का था। कटाव का रास्ता खतरनाक था। जितेन अंदाज से गाड़ी चला रहा था। चारों ओर बर्फ से भरे पहाड़ थे। कटाव पहुंचने पर हल्की हल्की बर्फ पड़ने लगी थी। सभी सहयात्री वहां के वातावरण में फोटो खिंचवा रहे थे।
लेखिका वहाँ के वातावरण को अपने सांसों में समा लेना चाहती थी। उसे लग रहा था कि यहाँ के वातावरण ने ही ऋषि मुनियों को वेदों की रचना करने की प्रेरणा दी होगी। ऐसे असीम सौंदर्य को यदि कोई अपराधी भी देख ले तो वो भी आध्यात्मिक हो जाएगा। मनी के मन में भी दार्शनिकता उभरने लगी थी। वे कहती हैं कि प्रकृति अपने ढंग से सर्दियों में हमारे लिए पानी इकट्ठा करती और गर्मियों में ये बर्फ शिलाएं पिघलकर जलधारा बनकर हम लोगों को प्यास शांत करती है। प्रकृति का ये जल संचय अद्भुत है। इस प्रकार नदियों और हिम शिखरों का हम पर ऋण है। थोड़ा आगे जाने पर फौजी छावनियां दिखाई दी। चूंकि यह बॉर्डर एरिया था और थोड़ी ही दूर पर चीन की सीमा थी। लेखिका फौजियों को देखकर उदास हो गई। वैशाख के महीने में भी यहाँ बहुत ठंड थी। वे लोग पौष और माघ की ठंड में किस तरह रहते होंगे। वहां जाने का रास्ता भी बहुत खतरनाक था। कटाव से युमथांगा की ओर जाते हुए प्रियुता और रूडोड्रेंडो ने फूलों की घाटी को भी देखा। युमथांगा कटाव जैसी सुंदर नहीं था। जितेन ने रास्ते में बताया कि यहाँ पर बंदर का मांस भी खाया जाता है। बंदर का मांस खाने से कैंसर नहीं होता है। युमथांगा वापस आकर उन लोगों को वहाँ सब फीका फीका लग रहा था। मतलब युमथांगा वापस आकर उन लोगों को सब फीका फीका लग रहा था। पहले सिक्किम स्वतंत्र राज्य था, अब वो भारत का एक हिस्सा बन गया है। इससे वहां के लोग बहुत खुश हैं। मनी ने बताया कि पहाड़ी कुत्ते केवल चांदनी रातों में भौंकते हैं। यह सुनकर लेखिका हैरान रह गई। उन्हें लगा कि पहाड़ी कुत्ते पर भी ज्वार भाटे की तरह पूर्णिमा की चांदनी का असर पड़ता है। गुरु नानक के पद चिन्ह वाला एक ऐसा पत्थर भी दिखाया। खेदुम नाम का एक किलोमीटर का ऐसा क्षेत्र भी दिखाया जहां देवी देवताओं का निवास माना जाता है। नार्गे ने पहाड़ियों के पहाड़ों, नदियों, झरनों और वादियों के प्रति पूज्य भाव को भी जानकारी दी। भारतीय आर्मी के कप्तान शेखर दत्ता के सुझाव पर गंगटोक के पर्यटक स्थल बनने और नए रास्ते के साथ नए स्थानों को खोजने के प्रयासों के बारे में भी बताया। बच्चों, अब हम कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जानेंगे। अत्रिद्रियता मतलब इंद्रियों से परे, उजास मतलब प्रकाश, राम रोचो मतलब अच्छा है, रकम रकम तरह तरह के, गहनतम मतलब बहुत गहरी, सघन मतलब धने, सिद्धत मतलब प्रबलता, पताका मतलब झंडा, मुंडकी मतलब सिर, सुदीर्घ मतलब बहुत बड़े, अभिशप्त मतलब शापित, सरहद मतलब सीमा, तामसी ताय मतलब कुटिल, अधिमयुग मतलब आदि युग, अनंत मतलब असीमिता, बचना मतलब धोखा, दुष्ट वासनाएं मतलब बुरी इच्छाएं, चरवेती मतलब चलते रहो, वजूद मतलब अस्तित्व, वृत्ति मतलब जीविका, ठाठे मतलब हाथ में पड़ने वाली गांठें या निशान, हलाहल मतलब विष।
सतत मतलब लगातार प्रवाहमान मतलब गतिमान, चलायमान मतलब चंचल, निरपेक्ष मतलब बेपरवाह, गुटुक मतलब निगल लिया, अद्वितीय मतलब अनुपम, सात्विक आभा मतलब निर्मल कांति, सुरम्य मतलब अत्यंत मनोहर, मियाद मतलब सीमा, आबोहवा मतलब जलवायु। आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें या फिर कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you बच्चों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।